Australia के खिलाफ पहले ही टी में टीम India को मिली करारी हार। rohit sharma की कप्तानी पर फिर उठा सवाल, ऐसे में टीम India की नैया रोहित कैसे लगाएंगे पार? जी हम बात करें भारत और Australia के बीच खेले गए पहले टी मुकाबले की। भारतीय cricket टीम और फैंस के लिए मोहाली टी मैच बुरे सपने जैसा रहा। बल्लेबाजों ने पहले अच्छा टारगेट सेट किया, लेकिन एक बार फिर टीम India के गेंदबाजों ने एशिया कप वाली गलती दोहराई। जी हां, टीम India की गेंदबाजी पूरे मैच के दौरान बेअसर नजर आई। Australia बल्लेबाजों ने ताबड़तोड़ तरीके से रन भी बनाए और मैच आसानी से जीत लिया। इस जीत के साथ Australia ने तीन टी मुकाबलों में एक शून्य से बढ़त बना ली है। Australia की पारी के दौरान Umesh Yadav ने मैच का दूसरा ओवर डाला। हालांकि उनका पहला ओवर महंगा साबित हुआ। कैमरन ग्रीन ने लगातार गेंदों पर चार चौके जड़ दिए। इसके बाद इस ओवर की दूसरी गेंद पर जब Australia गेंदबाज ने चौका मारा तो कैमरे में विराट कोहली का एक रिएक्शन जो है वो कैद हो गया। इस दौरान कोहली काफी परेशान नजर आ रहे थे। Umesh Yadav का पहला ही ओवर काफी महंगा साबित हुआ, जो कि मोहम्मद शमी के जगह पे टीम में शामिल किए गए थे। हालांकि उस ओवर में विराट कोहली के रिएक्शन को देखकर वेस्टइंडीज के दिग्गज इयान बिशप भी खुद को रोक नहीं पाए और विराट को लेकर ट्वीट किया। ये ट्वीट आप फिलहाल देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा, मुझे लग रहा है विराट कोहली के लुक पर मीम बनने जा रहे हैं। पहले टी मुकाबले में Australia की टीम ने भारतीय टीम को चार विकेट से हरा दिया, लेकिन टीम India की गेंदबाजी में ही कमी नहीं रही। टीम India की गेंदबाजी के साथ साथ फील्डर्स ने भी बहुत ही आसान आसान से कैच छोड़े और बीच बीच में कई ऐसे मौके हैं जहां पे बल्लेबाजों का जो बल्ला है वो गेंद से टकराया, लेकिन ना तो विकेट कीपर को सुनाई दिया ना ही गेंदबाजों ने कुछ रिएक्ट किया। ऐसे में जब कप्तान rohit sharma को ये बात पता लगा तो वो मजाक में dinesh karthik की गर्दन पकड़ते हुए नजर आए। देखिए ये तस्वीर, ये तस्वीर वही है जो लगातार सोशल मीडिया पर पूरे मैच के दौरान वायरल हुई। इस पे लगातार अनेकों मीम्स बने, लेकिन कहीं ना कहीं rohit sharma के लिए Australia के खिलाफ इस हार से एक सबक जरूर मिला है कि हमारी गेंदबाजी को लेकर अभी भी बहुत ऐसी कमियां हैं जिनको पर काम करना होगा। एशिया कप के दौरान हमारे पास जो हमारी गेंदबाजी यूनिट को लीड करने वाले जो गेंदबाज जसप्रीत बुमराह होते थे वो एशिया कप के दौरान टीम के साथ नहीं थे। लेकिन एशिया कप के बाद Australia के साथ जो हम तीन टी ट्वेंटी मुकाबले खेल रहे हैं, इस दौरान कहीं ना कहीं उम्मीद थी कि जसप्रीत बुमराह जो है वो पहले मुकाबले में टीम India के प्लेइंग इलेवन में होंगे। हालांकि उनको प्लेइंग इलेवन में मौका नहीं मिला और हर्षल पटेल जिस गेंदबाज की जिनकी आखिरी के ओवर्स में जो हम डेथ बॉलर्स के तौर पर इन्हें देखते हैं, जो डेथ ओवर्स में जो गेंदबाजी के तौर पर इनको देखते हैं, उस तरीके की भूमिका हर्षल पटेल को निभानी चाहिए थी, जो कि पूरे मुकाबले के दौरान कभी नहीं दिखाई दिया। हालांकि हर्षल पटेल महंगे ओवर उन्होंने डाले हैं। हर्षल पटेल की गेंदबाजी जो है बहुत महंगा साबित हुआ है। ऐसे में टीम India के लिए एक बार फिर से वही सवाल कि अगर बल्लेबाज करेंगे कमाल तो गेंदबाजों के ऊपर दारोमदार जरूर रहेगी, जो कि हमें एक बार फिर से Australia के खिलाफ टीम India के गेंदबाजों ने और साथ ही साथ फील्डिंग में भी बहुत सारी कमियां दिखी हैं। ऐसे में सवाल ये उठता है कि क्या rohit sharma आने वाले जो दो अन्य टी ट्वेंटी मुकाबले Australia के खिलाफ उसको लेकर क्या कुछ रणनीति बनाएंगे और क्या जसप्रीत बुमराह जो हैं वो दूसरे और तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में टीम India की तरफ से खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि टीम India के लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। आपको ये अपडेट कैसे लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।